अस्सलाम अलाइकुम वराह्मतुलाही वबरकातु हूँ जनाब बाबु भाई सुपालिवला गल्स प्राइमरी स्कूल कक्षा पांच विशय हिंदी विशयांग एकायती नन्हा मुन्ना राही हूं भाग दो इससे पहले के भाग में हमने नए शब्द, सब्दार्थ और काव्य समझूती देखी थी आज हम इसके प्रशनों के उटर और कुछ स्वाध्याई देखेंगे देखेंगे सबसे पहले हम निम्ना लिखित प्रशनों के उत्तर दीजिए नमबर एक धूप में पसीना बहाने से क्या होगा? उसका उत्तर है धूप में पसीना बहाने से खेत फसल से लह लहा उठेंगे नमबर दो दुनिया की आँखों का तारा कौन बनेगा? उत्तर नन्हा मुन्ना राही सिपाही बनकर दुनिया की आँखों का तारा बनेगा यानि नन्हा मुन्ना राही बड़ा होकर सिपाही बनेगा और हमारे देश की आँखों का तारा बनेगा आगे देखिए प्रशना तीन नन्हा राही सब को क्या सिखाएगा इसका उत्तर है नन्हा राही सब को प्यार भरा व्यभार सिखाएगा यानि सब को प्रेम से प्यार से रहते कैसे होना चाहिए कैसे प्यार से रहना चाहिए वैसे हमें सिखाएगा आगे प्रशना चार नन्हा राही दुनिया में क्या गिरने नहीं देगा इसका उत्तर है नन्हा राही दुनिया में बम गिरने नहीं देगा नन्हा राही देश की सिवा करेगा और दुनिया में कहीं बम गिरने नहीं देगा प्रश्न पांच देश का सिपाही कौन है इसका उत्तर है ननहा बालग देश का सिपाही है यानि के अभी जो ननहा बालग है वो बड़ा होके देश के लिए देश की रक्षा के लिए सिपाही बनेगा और देश की रक्षा करेगा आगे देखिए प्रश्न छे नन्हा राही रास्ते पर कैसे चलेगा जिसका उत्तर है नन्हा राही रास्ते पर निडर होकर सीना तान कर चलेगा यानि नन्हा राही किसी से भई भित न होकर बिलकूल निडरता से सीना तान कर अपने देश वास्यों के रक्सा करेगा और सीना तान कर निडर होकर चलेगा आगे देखिए हमने अभी ये जो भी प्रशनों के उत्तर देखे हैं यह सभी प्रशनों के छेओ छे प्रशनों के उत्तर सुन्दर स्वच अक्षर में जुड़नी का ध्यान रखते हुए अपनी हिंदी की कापी में एक बार लिखना है सबसे पहले आपने क्या लिखा है नए शब्द लिखे हैं उसके बाद सब्दार्थ लिखे और उसके बाद हमने एक बार काविय लिखा था उसके बाद आपको यह प्रशनों के उत्तर एक बार सुन्दर स्वच अक्षर में अपनी हिंदी की कापी में लिखना है अब हम आगे देखेंगे निमना लिखे तो शब्दों का विलोम यानि विरोधार्थी शब्द डुण कर लिखे यानि के विलोम शब्द को हम विरोधार्थी शब्द भी कर सकते हैं देखिए सबसे पहले है आगे जिसका विरोधी शब्द होता है पीछे उसके बाद दाया, दाया का विरोधी शब्द बाया धर्ती, धर्ती का विरोधी यानि विलोम शब्द क्या होता है? आकाश उसके बाद बड़ा, बड़ा का विरोधी यानि विलोम शब्द छोटा दूप का विरोधी यानि विलोम शब्द क्या होता है छाम मुचा का विरोधी शब्द नीचा अब हमें यह विरोधार्थी विलोम शब्द का उपयोग करके इसका वाक्य में प्रयोग करना है उसे पहले आपको यह सभी विलोम शब्द सुन्दर स्वच अक्षर में जोड़नी का ध्यान रखते हुए अपनी हिंदी की कापी में दो बार लिखना है अब हम यह शब्दों का यानि के विलोम शब्द का उपयोग करके उसका हम वाक्य प्रयोग करेंगे देखिए ध्यान दीजे विलोम शब्द आधारीत वाक्य बनाईए देखिए सबसे पहले है सब बच्चे आगे चले जा रहे थे दूसरा वाक्य कोई भी बच्चा पीछे नहीं रहना चाहता इसलिए आप देखिए यहाँ पे कौनसा विलोम शब्द है आगे और पीछे कौनसा विलोम शब्द है आगे और पीछे जिसके नीचे हम अंडरलाइन करते हैं कौनसा शब्द आगे और पीछे उसके बाद है दूसरा वाक्य अशोक का दाया पेर जख्मी है अशोक का बाया पेर अच्छा है तो चलिए आप ही मुझे बताईए कि इसमेशे विलोम शब कौनसा है बताईए बिलकुल सही यहाँ पे विलोम शब्द दाया और बाया पे कौनसा है दाया और बाया अगे नमबर तीन धर्ती में पोधा उगता है आकाश में बादल होता है तो चलिए बताईए इन दो वाक्यों में विलोम शब्द कौनसे कौनसे है मुझे लगता है तक आपको समझ में आही गया होगा, यहां पे कौनसा विलोम शब्द है धर्ती और उसका विलोम शब्द आकास, तो चलिए इसके आगे के देखते हैं, नमबर चार, मेरा बड़ा भाई किसान है, मेरा चोटा भाई डॉक्टर है, तो चलिए बताईए यहां पे विलोम शब्द कौनसा कौनसा है, बिल्कुल सही, बड़ा चोटा नमबर पांच, धूप में पसीना निकलने लगता है, च्छाओं में शीतलता मिलती है, तो बताईए यहां पे विलोम शब्द कौनसे कौनसे है, आपको समझ में तो आही गया होगा बताईए, जी हां बिल्कुल सही, यहां पे विलोम शब्द धूप और उसका उत्तर च्छ यहां पे विलोम शब्द कौनसा है, बड़ा, छोटा, यहां पे धूप च्छाओं, आगे देखिए नमबर छे, नयारियल का पेड उचा होता है, तुलसी का पेड नीचा होता है, तो बताईए इसमें से विलोम शब्द कौनसे कौनसे हैं, उचा और नीचा कौनसा, उचा देखिए हम फिल से एक बार देखते हैं, देखिए यहां पे कौनसा है विलोम शब्द, बड़ा और छोटा, बड़ा छोटा, यहां पे दूप च्छाओं, यहां उचा और नीचा, इस तरह आप अपने वाक्या में भी नीचे लिटी कर सकते हैं, टाकि आपको समझ में आए, कि यहां पे कौनसा विलोम शब्द का उप्योग कर वाक्या बनाया गया है, तो आप इस तरह वाक्या में ही विलोम शब्द के नीचे लिटी कर देंगे, तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, तो चलिए हमारा यह वाक्या भी यहीं पे पू यहां पर अभी हमने जो भी विलोम शिब्द के वाक्य देखे हैं वो भी आपको सुन्दर स्वच अक्षर में जोड़नी का खास ध्यान रखते हुए सभी वाक्य अपने हिंदी की कापी में एक एक बार लिखना है धन्यवाद